तो यदि हम पोलर कोऑर्डिनेट्स में बात करते हैं तो पोलर कोऑर्डिनेट्स में हमारा जो फंक्शन होता है वो इस प्रकार से होगा, F R theta R d r d theta. तो मतलब हमारा जो dx dy है एक्स वाई कोऑर्डिनेट में वो पोलर कोऑर्डिनेट्स में r d r d theta होता है। ठीक है, तो फ़र्क इतना ही है, ये हमारा कार्टेशियन कोऑर्डिनेट और ये हमारा पोलर कोऑर्डिनेट। ठीक है, तो अब हम क्वेश्चन सॉल्व करके देखते हैं कि पोलर कोऑर्डिनेट में कैसे क्वेश्चन सॉल्व किया जाएगा। तो मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। तो जो हमारा एक क्वेश्चन है इसमें हमको जो इंटीग्रेशन दिया हुआ है वो एक्स वाई कोऑर्डिनेट में दिया हुआ है और इसे अब हम कन्वर्ट करेंगे पोलर कोऑर्डिनेट में। तो मैंने आपको बताया था कि जो पोलर कोऑर्डिनेट होता है उसके अंदर हमारा जो dx into dy होता है उसे हम लिखते हैं r d r d theta, और साथ ही साथ हम x को लिख सकते हैं पोलर कोऑर्डिनेट में, x equal to होता है r cos theta और y होता है r sin theta. तो हम ये सब्स्टिट्यूशन यदि इसके अंदर लगाते हैं तो हमारा जो इंटीग्रेशन है वो कन्वर्ट होकर हो जाएगा x की जगह r cos theta और dx dy की जगह हो जाएगा r d r d theta और x square plus y square की वैल्यू हो जाएगी यहाँ से r square cos square theta plus r square sine square theta. इसी के साथ साथ हमें अब जो लिमिट है उन्हें भी कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो लिमिट को कन्वर्ट करने के लिए मैं बताता हूँ, सबसे पहले हमें जो यहाँ पे दिया हुआ है लिमिट्स उसके हिसाब से जिस एरिया के अंदर हम इंटीग्रेशन निकाल रहे हैं वो फाइंड करना पड़ेगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि जो पहली जो वेरिएबल लिमिट है हमारी वो है y के अंदर। ठीक है, तो y के अंदर है, इसका मतलब होगा कि x की लिमिट हो जाएगी हमारी, x की लिमिट हो जाएगी y से a, और साथ ही साथ जो y की लिमिट हो जाएगी, y की लिमिट हो जाएगी 0 से a। तो हमारी जो ये लिमिट्स हैं ये हमारी x y coordinates के अंदर है। अब इन एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स की लिमिट्स को हमें r theta coordinates के अंदर कन्वर्ट करना है। तो r theta coordinates के अंदर कन्वर्ट करने के लिए हम लिमिट्स के हिसाब से हम पहले हमारा एरिया बनाएंगे। अब हम यहाँ देखते हैं कि जो हमारा पहले कांस्टेंट लिमिट है y की लिमिट है 0 से a तक, तो हमारा y हम यहाँ कर देते हैं, ये हो गया a।
0, a। इसी के साथ साथ यदि हम x भी हम देखते हैं, x हमारा कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, y से a तक, तो x की जो अपर लिमिट हो सकती है वो से a, तो यहाँ से a, 0। अब हम यहाँ से डायग्राम ड्रॉ करते हैं, तो कैसे ड्रॉ करेंगे, पहले तो हम इसको मिला लेते हैं। अब यहाँ से हम देख सकते हैं कि जो दोनों वेरिएबल है x y वो किस प्रकार से संबंधित है, y is less than x, मतलब हमारा जो y है वो हमेशा x से छोटा होगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, y equal to x line खींचेंगे, तो y equal to x line हमारी ये हो जाएगी, ये हमारी लाइन होगी y equal to x। अब हमें पता चल गया कि हमारा जो एरिया होगा वो या तो ये ऊपर वाला एरिया होगा या फिर नीचे वाला एरिया होगा। तो इसको निकालने के लिए हम देखते हैं कि यहाँ से यदि हम बात करते हैं तो x equal to Y तो हमारी ये लाइन हो गई, और यहाँ पे बात करेंगे तो हमारा ये जो एरिया है, ये जो एरिया है ये हमारा y is greater than x। अब हम निकालने के लिए यहाँ देखते हैं कि जो हमारा y है, हम इसमें पॉइंट रख के देखते हैं कि 0, a क्या y is less than x को सेटिस्फाई करता है या नहीं। जैसे हम x की रखेंगे यहाँ पे 0 और y की जगह रखेंगे a, तो a हमारा क्या 0 से छोटा है, नहीं। इसका मतलब कि हमारा जो ये एरिया है ये एरिया हो गया y is less than x, और जो ये वाला एरिया होगा ये हो गया y is greater than equal, y is less than x, y is greater than x। तो अब हमें हमारे क्वेश्चन हिसाब से कौन सा एरिया चाहिए, y is less than equal to x, तो y is less than equal to x वाला एरिया हमारा ये हो गया। तो हमें जो इंटीग्रेशन है वो इस एरिया में हमें निकालना है। तो हमारा इंटीग्रेशन का एरिया ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर वेरिएबल लिमिट्स हैं एक्स वाई की, उन्हें कन्वर्ट करके आर थीटा के अंदर लेके आएंगे। तो यहाँ से हमारा एरिया मिलते हैं, हम इसको आर थीटा में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ से हमारा जो एरिया दिया हुआ है हमें, इसके अंदर हम थीटा एंगल पे एक एलिमेंट लेते हैं, ये हमारा डी थीटा हो गया और ये हमारा आर हो गया।
ठीक है, तो अब हमारा जो ये छोटा एरिया हो गया है, यहाँ से इंटीग्रेट करना है। तो अब यहाँ से हम लिमिट निकाल सकते हैं हमारी कि जो r की जो मिनिमम लिमिट है वो कहाँ से कहाँ तक जाएगी। R हमारा स्टार्ट होगा 0 से और r हमारा मैक्सिमम यहाँ कहाँ तक हो सकता है, यहाँ तक। R हमारा जब थीटा हमारा जब स्टार्ट होगा 0 से और थीटा कहाँ तक जाएगा हमारा, थीटा यहाँ से स्टार्ट हो गया यहाँ तक पूरा कन्वर्ट करेगा और थीटा इसके एंगल हो गया 45। तो हमारी थीटा की लिमिट आ गई 0 से 45 डिग्री। 0 से 45 डिग्री का मतलब हो गया कि थीटा की लिमिट हो गई 0 से पाई बाई 4। ठीक है, 0 से पाई बाई 4 हो गई। और जब हम r की लिमिट निकालेंगे तो r की लिमिट निकालने के लिए हम इस ट्रायंगल के अंदर देखते हैं। इस ट्रायंगल के अंदर जो हमारा ये एंगल हो गया थीटा, ये एंगल हो गया r, तो यहाँ से हमारा r की लिमिट हो गई r। हम देख सकते हैं जब थीटा हमारा बिल्कुल जीरो होगा तो हमारा r भी जीरो हो जाएगा और r हमारा मैक्सिमम कहाँ, r हमारा यहाँ थीटा, इस थीटा पे हमारा r ये है, तो r की वैल्यू कैसे निकालेंगे, इस ट्रायंगल के अंदर से हम देख सकते हैं कि r cos theta की वैल्यू है a, तो यहाँ से r की वैल्यू आ गई a upon cos theta, मतलब r हो गया हमारा a sec theta. ठीक है, तो r की अपर लिमिट कहाँ से कहाँ तक r maximum हो जा सकता है, r a sec theta. तो यहाँ से जो हमारी एक्स वाई के अंदर लिमिट थी वो कन्वर्ट होकर किसके अंदर आ गई है, आर थीटा के अंदर। अब हम इस इंटीग्रेशन में वैल्यू रख सकते हैं, तो इंटीग्रेशन वैल्यू कहाँ से कहाँ तक हो जाएगी, 0 से ए सेक थीटा और 0 से पाई बाई 4। अब हम यहाँ से इसको वैल्यू निकाल सकते हैं, तो वैल्यू निकल के कैसे आ जाएगी अब यहाँ से, अब हमें यहाँ से यहाँ देखते हैं कि एक दिया हुआ है हमें आर कॉस थीटा और यहाँ ऊपर हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा r square cos theta d theta d r और नीचे हो जाएगा आर स्क्वायर 0 से ए सेक थीटा और 0 से पाई बाय 4। तो यहाँ से हम देखते हैं कि are square से are square cancel, और यहाँ से जो वेरिएबल लिमिट है थीटा के अंदर है, थीटा के अंदर वेरिएबल लिमिट है तो इसको हम आर के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा कॉस थीटा भरा जाएगा तो ये हो जाएगा डी आर और 0 से a sec theta d theta और यहाँ से इंटीग्रेशन 0 से पाई बाय 4 और कॉस थीटा। तो हमारे डी आर के रेस्पेक्ट में करेंगे तो यहाँ से हो जाएगा ये a sec theta d theta और यहाँ पे बाहर है कॉस थीटा और ये 0 से पाई बाय 4। तो कॉस थीटा सेक थीटा 1 होगी वैल्यू, तो बचा ए डी थीटा 0 से पाई बाय 4 और यहाँ से मान आ जाएगा a into pi by 4। तो यहाँ से हमने देखा कि कैसे हमने जो हमारा एक्स्ट्रा कोऑर्डिनेट के अंदर था क्वेश्चन उसको कन्वर्ट करके हमने पोलर कोऑर्डिनेट्स में कन्वर्ट किया, पोलर कोऑर्डिनेट्स में कन्वर्ट निकाल के अब हमारी जो नई लिमिट होंगी वो पोलर कोऑर्डिनेट की लिमिट होंगी। पोलर कोऑर्डिनेट की लिमिट लगा के इसको सॉल्व कर सकते हैं और हमारा आंसर आ जाएगा ए पाई बाय 4। ठीक है, तो इसके अंदर हमारा जो पहले एक्स्ट्रा कोऑर्डिनेट था उसके भी सारे मेथड लगेंगे और यहाँ पे सेम मेथड लगेंगे। तो यहाँ से आंसर आ जाएगा ए पाई बाय 4। अब हम देखेंगे कि हम किसी double integration के अंदर जो ऑर्डर होता है, ऑर्डर का मतलब पहले या तो हम x के रेस्पेक्ट में करें या फिर y के रेस्पेक्ट में करें या फिर पहले y फिर x। तो हम किस प्रकार से किसी double integration में ऑर्डर को चेंज कर सकते हैं और उसके हिसाब से जो हमारा इंटीग्रेशन है उसको फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ देखते हैं कि हमारी जो वेरिएबल लिमिट है यहाँ पे दी हुई है x के अंदर, वेरिएबल लिमिट x के अंदर दी हुई है। इसका मतलब है कि हमारा जो अभी इंटीग्रेशन का ऑर्डर है वो इस प्रकार से है, इंटीग्रेशन का ऑर्डर है वो अभी इस प्रकार से है dy और dx। मतलब पहले हमें इसको सॉल्व करने के लिए पहले हमें इसको y के रिस्पेक्ट में सॉल्व करना होगा, उसके बाद में इसको x के रेस्पेक्ट में सॉल्व करना होगा। लेकिन यदि पहले y के रेस्पेक्ट में करते हैं तो हमारा क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी हो जाता है, क्योंकि ये हमारा जो फंक्शन है इसको हम डायरेक्टली इंटीग्रेट नहीं कर पाएंगे y के रेस्पेक्ट में। तो इस तरह के टिपिकल क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम जो हमारा ऑर्डर है उसको कन्वर्ट कर देते हैं। कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें, कन्वर्ट करने का मतलब है कि हम इसे कन्वर्ट करके लेके आएंगे dx और dy में। इसे कन्वर्ट करने के लिए हमें सबसे पहले जो लिमिट होती है, लिमिट के हिसाब से हमें वो एरिया निकालना होता है जिस एरिया में हम इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं, उसके बाद में उस एरिया से हमारी लिमिट चेंज हो जाएंगी। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है x, मतलब जो y की लिमिट है वो हमको दी हुई है x से इन्फिनिटी, और जो x की लिमिट है वो दी हुई है हमें 0 से इन्फिनिटी। तो यहाँ से हम एरिया निकाल लेंगे किस एरिया में, तो इस एरिया निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ सबसे पहले हम देखते हैं कि x की वैल्यू है वो 0 से इन्फिनिटी तक जाती है और जो हमारे y की वैल्यू है वो x से इन्फिनिटी तक जा रही है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले x is less than y वाला एरिया है जो, उसके लिए x equal to y line खींचेंगे। ये हमारी होगी x equal to y line. अब x equal to y line के अंदर हम यहाँ देखते हैं कि ये जो एरिया है x is less than equal to y के अंदर हम देखते हैं ये हो गया 0 0, ठीक है। तो यहाँ से हम देखते हैं कि कोई यहाँ पे एक पॉइंट ले लेते हैं हम, जैसे ले लिया 1, ये हमने ले लिया 2 और ये ले लिया 1, तो ये 2, 1। अब हम देखते हैं कि 2, 1 किस रीजन में लाई कर रहा है। हमें डायग्राम से पता है कि 2, 1 y x equal to y से नीचे लाई करेगा। तो यहाँ से हम देख सकते हैं यदि x is less than y के अंदर ये रखते हैं हम यहाँ पे, तो x की रखते हैं 2 और 1 की जगह रखते हैं 1, तो ये सेटिस्फाई कर रहा है। मतलब जो x is less than y वो हमारा एरिया ये हो गया, x is less than equal to y और x is greater than equal to y ये एरिया हो गया। अब यहाँ से हमारा जो अभी इंटीग्रेशन है वो अभी जिस ऑर्डर में है तो हमारा तो ऐसे लिया गया है यहाँ से कि मतलब अभी जो हमारा इंटीग्रेट किया गया है वो इस प्रकार से लिया गया है, ये x, ये dx और यहाँ से ये हो गया dy। ये करंट इंटीग्रेशन सॉल्व किया। अब हम इसे कन्वर्ट करके dx dy में लेने के आने के लिए हमें जो अभी यहाँ पे रीजन दिया है उसको हमको कैसे करना होगा, हम y के अंदर लेके जाएंगे, y के अंदर लेके जाएंगे तो पहले y में लेंगे हम यहाँ से, तो y जो हमने अभी लिया है तो सबसे पहले x लिया, उसके हिसाब से y लिया। अब यहाँ सबसे पहले हम y लेंगे, अब इस y के अंदर हम dy लेंगे और उसके हिसाब से x हमारा लिया जाएगा। तो ये हमारा dx ये हो गया। ये था प्रीवियस और ये है करंट। अब यहाँ से हम क्या करेंगे कि पहले हमारा था x हमारा 0 से इन्फिनिटी तक जा रहा था, लेकिन अभी हमने सबसे पहले y लिया तो y हमारा y जाएगा 0 से इन्फिनिटी, ठीक है। और x अब कहाँ से कहाँ तक जाएगा, x के लिए हम क्या करेंगे, x को निकालने के लिए हमने जो नई एलिमेंट लिया है इसको देखेंगे। तो x हमारा स्टार्ट हो रहा है 0 से और कहाँ तक जा रहा है, y तक। 0 से स्टार्ट हो रहा है, ये जा रहा है x equal to Y तक, तो y तक, तो हमारा x की वैल्यू होगी 0 से y तक। तो ये तो थी पहले की लिमिट, ये होगी अब की लिमिट। तो अब की लिमिट होगी तो हमारा जो क्वेश्चन है कन्वर्ट होकर इस प्रकार से हो जाएगा, e की पावर माइनस वाई वाई, अब हो जाएगा dx dy, क्योंकि हमने पहले dy dx था उसको कन्वर्ट कर dx dy में लेके आ गए। अब हमारी लिमिट जाएंगी 0 से y और 0 से इन्फिनिटी, मतलब हमारा इंटीग्रेशन है वो इस प्रकार से है। अब यहाँ से हम देखते हैं कि जब x के रेस्पेक्ट कर रहे हैं तो y variable constant, तो यहाँ से हमारा हो जाएगा e की पावर माइनस y upon y और इंटीग्रेशन होकर हमारे साथ y आ जाएगा और जो बचा है इसका इंटीग्रेशन करेंगे dy का 0 से इन्फिनिटी। इस यहाँ y से y cancel, बचेगा e की पावर माइनस y और e की पावर माइनस का इंटीग्रेशन हो जाएगा e की power minus y upon minus 1 और लिमिट जाएगी 0 से इन्फिनिटी। तो यहाँ पे हम लिमिट लगा के देखेंगे तो ये हो जाएगा e की पावर माइनस इन्फिनिटी माइनस 1 और ये माइनस, और यहाँ से हो जाएगा ये 1 माइनस 0, इसकी वैल्यू आ जाएगी 1। तो यहाँ से जो हमारा क्वेश्चन था जो बहुत ट्रिकी क्वेश्चन लग रहा था और इस लिमिट के जो हमारे इंटीग्रेशन का ऑर्डर था उससे वो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा था, तो हमने अब वो क्वेश्चन हमारा लिमिट को कन्वर्ट करके जो पहले इस प्रकार की लिमिट थी उसमें जो एलिमेंट इस प्रकार लिया था इसको एलिमेंट इस प्रकार से लेने के बजाय ऐसे ले लिया और यहाँ से हमारा इंटीग्रेशन सॉल्व होकर आसानी से हो गया। तो इस प्रकार से जो ऑर्डर हम चेंज करते हैं वो हमें बहुत इफेक्टिवली मिलता है और इससे हमारा क्वेश्चन जो ट्रिकी क्वेश्चन थे वो सॉल्व भी हो जाते हैं।